दोस्तों, आज हम बनाएंगे काजू namkin. ये परतदार नमक पारे सिर्फ आटे और मूंग दाल से बनाएंगे ये नमक पारे। तो चलिए अब बनाते हैं खस्ता namkin namak pare. ये मूंग के दाल चार से पाँच घंटा पानी में भिगोया हुआ है। तो अब इसमें ऐड करेंगे चार हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा।
इन्हें मिक्सी बॉल में हल्का दरदरा पीस लेंगे।
अब एक बॉल में इस दाल के पेस्ट को डाल देंगे। सारे दाल हम पीस के एक जगह कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून जीरा, वन टीस्पून अजवाइन। अब थोड़ा सा हल्दी पाउडर इसमें ऐड करेंगे कलर के लिए, ज़्यादा हल्दी नहीं डालेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे नमक, वो भी अपने स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे। इसमें आटा भी ऐड करेंगे, इसलिए थोड़ा सा नमक ज़्यादा ऐड करेंगे। मोयन के लिए इसमें छः से सात चम्मच तेल ऐड करेंगे। इससे नमक पारे बहुत खस्ता बनेंगे। अब इन सबको अच्छे से फेंट लेंगे। अब इसमें मिलाएंगे गेहूं का आटा। आप चाहे तो मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन गेहूं का आटा हेल्दी ऑप्शन है। इसमें आटा उतना ही मिलाएंगे जितना इसमें आटा लग सके। तो ऐसे करके थोड़ा-थोड़ा आटा ही इसमें मिलाएंगे। तो इसे ऐसे एक डो बना लेना है। अब इसे 10 से 15 मिनट तक सेट होने के लिए रख देंगे। अब थोड़ा सा अरारोट लेंगे और इसमें रिफाइन डाल के इसका ऐसा पेस्ट बना लेंगे। आप चाहे तो कॉर्नफ्लावर या आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन अरारोट से नमक पारे बहुत खस्ता बनेंगे। इधर अब हमारा आटा भी सेट हो गया है। हमें इस आटे को आटा से थोड़ा सा सख्त रखना है। अब इसमें से बड़ी-बड़ी लोई तोड़ लेंगे। तो हमें चार लोई बना लेनी है। तो अब इसे बेलेंगे, रोटी जैसे ही बेलना है।
अब इस एक रोटी को रखेंगे और ये अरारोट वाला साटा इस पे फैला देंगे। अब एक दूसरा रोटी लेंगे, इस पे फैला देंगे। अब इस रोटी के ऊपर अरारोट वाला साटा फिर इस पे फैला देंगे। इसके बाद एक रोटी और इस पे डालेंगे। इस पे फिर एक बार अरारोट वाला साटा लगाएंगे। अब इसके ऊपर एक और रोटी रखेंगे। ऐसे करके हमें चार रोटियों का लेयर बनानी है। अब इसे बेल लेंगे, हल्का बेलेंगे, थोड़ा बड़ा करेंगे क्योंकि चार रोटी मिलके ना ज़्यादा मोटा हो गया तो इसे थोड़ा सा पतला करेंगे। अब किसी दवाई के बोतल के छोटा सा ढक्कन लेंगे। अब इसे ऐसे करके काट लेंगे। तो ऐसे करके हमें सारे kajunamakpare काट लेने हैं और इसे एक साइड से हल्का दबाते जाएंगे। तो हमने सारे namakpare कट कर लिए हैं। अब ऑयल को चेक करेंगे कि गर्म हुआ है या नहीं। तो अब ये आटा फूल गया है तो समझिए ऑयल गर्म हो गया है। तो इसमें डालेंगे काजू namkin. इन्हें हम करछी के मदद से ऑयल में डालेंगे, नहीं तो ऑयल उछल सकता है। इन्हें ऑयल में डालने के तुरंत बाद ही इसे उलट पलट करेंगे ताकि इनकी लेयर है जो खुल जाएंगी।
इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे, हाई फ्लेम पर फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो ऊपर से तो कलर आ जाएँगे लेकिन अंदर से कच्चे रहेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा बना है नमक पारे। और देखिए इनका कलर कितना अच्छा है और इनकी लेयर भी खुल गई हैं। तो अब ये हो गए हैं, अब इसको किसी भी बॉल में निकाल लेंगे। अब सारे नमकीन निकाल लिए हैं। अब बनाते हैं बचे हुए आटे से। तो इसे रोटी जैसे ही बेलना है, थोड़ा बड़ा बेलेंगे रोटी से और थोड़ा मोटा बेलेंगे। अब इसे कट कर लेंगे किसी चाकू या किसी कटर से। अब इन्हें भी फ्राई कर लेंगे। गैस मीडियम फ्लेम पे रखेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं रखेंगे ताकि ये कलर तो आ जाएँगे लेकिन कच्चे रहेंगे। वन टीस्पून शिमला लाल मिर्च लेंगे, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून चाट मसाला। अब इन सब मसाले को मिला लेंगे, अच्छी तरह से इसको फेंट देंगे। इस नमकीन को और चटपटा बनाने के लिए सारे मसाले इसमें मिला देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने करारे और कुरकुरे बने हैं नमक पारे, बहुत ही क्रिस्पी है।